हेलो गाइस, मैं सूरज राज अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की जो वीडियो रहने वाली है वो है B.A 1st वालों के लिए एजुकेशन सेकंड पेपर है। तो देखिए जितने भी हैं B.Sc 1st year के स्टूडेंट, मैं सारे के सारे पेपर अपलोड कर रहा हूँ 2021 में आने वाले क्वेश्चन। तो आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल Paper Hacker subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। कोई भी प्रॉब्लम बनती है 2021 के एग्जाम में हम आपकी हमेशा मदद करेंगे, किसी भी टाइप की प्रॉब्लम क्यों ना हो हम सोल्यूशन निकालने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो जैसा भी होता है कोशिश हमारी बरकरार रहेगी। जैसे आप हमारी कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है तो हम एक बार कंफर्म ज़रूर करिए, आप एडमिशन से रिलेटेड हो या कोई अन्य प्रॉब्लम आपको हो रही है लाइफ में तो हमें ज़रूर बताइए, ठीक है। तो हो सकता है मैं देखिए स्टडी से रिलेटेड जो भी आपकी प्रॉब्लम होगी उसका सोल्यूशन निकालने की 100% कोशिश करूँगा। जहाँ तक मैं होता हूँ वहाँ तक आपको करूँगा, चाहे यूपी की कोई भी प्रॉब्लम हो, यूपी यूनिवर्सिटी की किसी भी प्रॉब्लम हो, ठीक है, तो ज़रूर उसकी हम हेल्प करेंगे। तो चलते हैं B.A 1st year को देखते हैं, एजुकेशन के सेकंड पेपर को दो, दो हज़ार इक्कीस में आने वाले क्वेश्चन है। आपके पास बुक है, नोट्स है, गेस पेपर कुछ भी है तो उन पर टिक लगा लीजिए। आपका भाई हाई स्कूल इंटर दो हज़-, दो हज़ार इक्कीस में, देखिए high school inter B A B S C B com कुछ भी कर रहा है और 2021 का एग्जाम देने वाला है, तो सारे के सारे हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख रहे हैं। प्लेलिस्ट में जाकर आप जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में भी हम सारे प्लेलिस्ट बना रहे हैं। वहाँ आप दो हज़ार B S C first, B S C first year second third year 2021 में आने वाले question, B A first year second third year 2021 में आने वाले, बी कॉम वाले सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाल रहे हैं। आप सारी वीडियो को देखिए, अपने बुक पे, नोट्स पे, जो भी आपके पास है उन पर टिक लगा लीजिए, वही क्वेश्चन को याद करके एग्जाम देने चले जाइए। वहाँ से आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। मैं तो एक्चुअली ये बस समझिए कि वहाँ से आपको 85% प्लस वहाँ से मिल जाएगा, आपके एग्जाम में आ जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, ठीक है। तो देखते हैं ये क्वेश्चन आपको क्या-क्या रहने वाला है। तो देखिए पहला जो क्वेश्चन हमारा है ये आपको याद रखना है, टिक लगाना है आपको, वो है उच्च शिक्षा। तो उच्च शिक्षा होती किसे, मतलब उच्च शिक्षा जो आयोग है उसका मूल्यांकन आपके बारे में बता देना है, मूल्यांकन पर एक क्या वर्णन कर देना है, व्याख्या कर देना है। तो, अ, उच्च शिक्षा आयोग का मूल्यांकन, उस पर क्या है आपको वर्णन करना है। और उच्च शिक्षा जिसे हम राधा कृष्ण मिशन भी कह सकते हैं, इस उच्च शिक्षा आयोग का जो मूल्यांकन है उसे हम एक भाषा में बोला जाए तो राधा कृष्ण मिशन जो है उसके ऊपर आपको टिप्पणी लिख देनी है। उसके बाद में आ जाता है संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति, जो क्या हुई थी 1992 में संशोधित हुई थी। तो आप उसके बाद में 1992 में एक शिक्षा नीति आई थी, एक नई शिक्षा नीति आई थी, ठीक है, तो संशोधित हुई थी 1992 में। तो उसको स्पष्ट करना 1992 की क्या आई, लेकिन मुझे नहीं लगता 1992 की वो पूछेगा। लेकिन जो अब एग्जामर जो पूछेगा वो पूछेगा भारत की नई शिक्षा नीति के बारे में। तो ये बड़ी बात हो गई, भारत की नई शिक्षा नीति जो 2020 में जो लंच हुई थी आपको पता है, उसके बारे में आपको बताना है। उसके बाद में आपको नेक्स्ट जो क्वेश्चन याद करना है, देखिए वो है आपका कोठरी, कोठरी मिशन था एक। देखिए भारत की नई शिक्षा नीति, एक था राधा कृष्ण मिशन, एक दूसरा था कोठरी मिशन। तो कोठरी मिशन की जो सिफारिशों को स्पष्ट करना है, तो कोठरी मिशन की कुछ सिफारिश थी, उन सिफारिशों को देख के जाना। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम 2021 के लिए, याद रखना। मैं आपको जो बता रहा हूँ उन क्वेश्चनों को याद करके जाइए अच्छी तरीके से। उसके बाद में वैदिक कालीन शिक्षा क्या है, तो वैदिक कालीन शिक्षा के बारे में याद करो, उसके उद्देश्य को देखो, उनकी विशेषताएँ क्या थी वैदिक कालीन शिक्षा की, साथ ही साथ उनके गुण दोष क्या क्या थे वो आपको देखना है। उसके बाद में आ जाता है वैद्यकालीन शिक्षा की व्यवस्था, तो वैद्यकालीन शिक्षा की व्यवस्था, आधुनिक शिक्षा के महत्व, अब आधुनिक शिक्षा क्या थी उसके महत्व के बारे में देखो। देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम 2021 के लिए, आप इनको तैयार करके जाते हैं तो यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाएगा मेरे दोस्त, समझ रहे हैं आप। उसके बाद में आ जाता है मध्यकालीन भारत में शिक्षा की व्याख्या क्या थी। भाई मध्यकालीन भारत है, उसमें शिक्षा की व्याख्या के बारे में आपको अच्छे तरीके से देख लेना है। वैधकालीन क्या है, देखिए एक होता है वैधकालीन, एक होता है वैदिककालीन, दो होता है वैधकालीन और वैदिककालीन, इन दोनों में कभी-कभी अंतर पूछ लेता है आपसे। तो वैधकालीन पढ़ लोगे, वैदिककालीन पढ़ लोगे, आपको अंतर जरूरत नहीं। देखिए ये ऐसी चीज़ होती है हमारे पास, बीए एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपको क्या है बड़े आसान से आसान तरीके से आप किसी भी एग्जाम को निकाल सकते हैं बड़े आसानी से, कोई क्लो मतलब दिक्कत करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप इसमें क्या है, एक बार आपने पढ़ा उसके बाद में आप बना बना के लिख दोगे, ऐसा है ये विषय, ठीक है। आपके जो मन में आ रहा है रामायण लिख दोगे इसमें, ठीक है। तो एक बार पढ़ लो, समझ के पढ़ लेना, बस हो जाएगा काम बस। लेकिन जो मैं बता रहा हूँ इन क्वेश्चनों को ही आप पढ़ के चले जाना, बाकी कुछ मत देखना तो भी आप पास हो। उसके बाद में भारत शिक्षा में जो भारत शिक्षा में जो मैकाले हैं, तो मैकालों की देन के वर्णन के बारे में बताना है और नीति के बारे में, उनकी जो भारतीय शिक्षा के मैकाले थे उनके देन के वर्णन बताइए, साथ ही साथ नीति के बारे में भी आपको बताना है। उसके बाद में आपको नेक्स्ट क्वेश्चन देखना है, वो है बुड के घोषणा पत्र के बारे में। तो बुड के घोषणा पत्र क्या था, प्राथमिक शिक्षा में जो हंटर आयोग था उनके बारे में देख लेना है। एक प्राथमिक शिक्षा थी, उनके एक हंटर आयोग था, एक खोखले, देखिए एक था गोखले, गोखले का योगदान क्या रहा है, बा गोखले का योगदान के बारे में आपको देख लेना है। प्राथमिक शिक्षा में गोखले का योगदान क्या रहा है, हंटर आयोग का योगदान क्या रहा है, वो देख लेना है। साथ ही साथ क्या देखना है, उनके बारे में आपको अच्छी तरीके से देख लेना है गोखले के। और उसके बाद आता है वर्धा शिक्षा क्या होती है, सॉरी वर्धा, वर्धा शिक्षा क्या होती है, और वर्धा शिक्षा को इनके रूपरेखा, वर्धा शिक्षा की रूपरेखा आपको देखना है। वर्धा शिक्षा एक क्या कहलाती है, बुनियादी शिक्षा कहलाती है। वर्धा शिक्षा को हम बुनियादी शिक्षा भी कहते हैं। और ये कब हुई थी, 1936 37 की बात है, 1937 की बात कर रहा है, वो देखना है। नवोदय विद्यालय तो जानते हो आप, नवोदय ये, ये हाँ, न, मतलब कि ये नवोदय विद्यालय कहलाते हैं, 9-10 से स्टार्टिंग होते हैं, जो नवोदय विद्यालय सरकारी स्कूल होते हैं नवोदय, जिसमें बच्चा क्या होता है वहीं रह के पढ़ाई करता है।
नवोदय विद्यालय कहलाता है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद में आ जाता है देखिए वैदिक, जो वैदिक है, वैदिक और मुस्लिम शिक्षा की प्रमुख व्याख्या कीजिए। अब देखो वैदिक और और क्या है मुस्लिम शिक्षा, इन दोनों के बारे में आपको अच्छे तरीके से देख लेना। यार क्या है, कुछ नहीं है, मजा आ जाएगा आपको पढ़ते हुए। पढ़ो तो यार एक बार कोई भी देखो हम बुक उठाएँ और हम अपने दिल से पढ़ें उसे ना, तो सच्ची कोई भी चीज़ नहीं है। और मैं सबसे यही कहता हूँ कि अपनी जान से ज़्यादा ना किताब को प्यार करो, वो तुम्हारी लाइफ बदल देगी, दुनिया बदल देगी। समझ में आ रहा है, ये भी याद रखो। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, पूर्व प्राथमिक शिक्षा की समस्याएँ क्या थी। पूर्व प्राथमिक शिक्षा की समस्याएँ कैसे दूर कर सकते हैं, पूर्व प्राथमिक जो शिक्षा थी उसको हम कैसे दूर कर सकते हैं। तो मोदी जी ने अभी हमारा लेख लंच किया था 2021 के एक नई रणनीति आई शिक्षा नीति द्वारा, अधिकारी द्वारा, तो वो, वो उसके बारे में आप बता, उसकी बारे विशेषता बता दो पूरी। और यहाँ लिखा है विश्व भारती में शिक्षा स्वरूप की व्याख्या, विश्व भारती में शिक्षा स्वरूप की व्याख्या के बारे में देख लेना। विश्वविद्यालय शिक्षा में शिक्षा के गिरते हुए जो शैक्षिक स्तर है उनके बारे में देख लेना है। ऑपरेशन, ऑपरेशन जो ब्लैक बॉडी योजना है, ब्लैक बॉडी योजना इस मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगी एग्जाम 2021 के लिए, बहुत ज़्यादा पूछी जाती है। शिक्षा आयोग जो 1964 से लेकर 66 तक जो शिक्षा उद्देश्य थे, उनके शिक्षा के उद्देश्य थे, उनको देख लेना है। शांति निकेतन की विशेषता क्या थी भाई, शांति निकेतन की विशेषता क्या थी, उनके डॉक्टर अरविंद के एक पर टिप्पणी लिख देना है। डॉक्टर अरविंद पर आपको टिप्पणी लिखना है, जिसको क्या है, जिसे हम पंडिचेरी आश्रम कहते हैं, पंडिचेरी आश्रम पर आपको टिप्पणी लिख रहा है, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। उसके बाद है मुस्लिम शिक्षा, मैंने आपको पहले ऊपर बता चुकी हूँ, ये भी आप देख लेना। मुस्लिम शिक्षा को एक देखिए 1813 में एक चरक अधिकार चर जो आपका चार्टन जो अधिनियम था उसके तहत बताया गया मुस्लिम शिक्षा का दोष क्या थे वो देख लेना। और कलकत्ता विश्वविद्यालय जो आयोग है, विश्वविद्यालय आयोग, वो, वो क्या है नाइन, आप कह सकते हैं 1917 में समझाई, 1917 के बारे में उनको समझा देना है। साथ ही साथ आपको नेक्स्ट क्वेश्चन याद करना है, वो है बनस्थली विधा जो विद्यापीठ है, ठीक है ना, तो बनस्थली विद्यापीठ है उनकी विशेषता के बारे में देख लेना है। साथ ही साथ जो गोपाल कृष्ण गोखले, मैंने ऊपर दे रखा है, गोपाल कृष्ण गोखले की प्राथमिक शिक्षा पर टिप्पणी लिखी है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। और जो लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का मेरे दोस्त, वो है हमारी बुनियादी शिक्षा की समस्याएँ क्या हैं। भाई बुनियादी जो शिक्षा है उनकी समस्याएँ क्या हैं, बस आप इतना क्वेश्चन याद कर लेते हैं 2021 के एग्जाम के लिए, तो मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको पिचासी परसेंट यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, दोस्तों को शेयर करिए। और आप B.A paper Hacker को आप देखिए, एक हमारा चैनल और है जहां B.A paper Hacker है, तो वहां केवल B.A B.A paper Hacker की आपको वीडियो मिलेंगे, बाकी कुछ भी नहीं मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, हम हमेशा आपके साथ हैं। 24 घंटे इंटू सेवन मतलब आ रहा है, मतलब कि 7 दिन लगातार, वो भी 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध रहेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लाइफ देखिए कैसी है वो नहीं जानते, लेकिन हम आपको जितना होगा उतनी हम आपकी मदद करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। लाइक करिए, शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा।